Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। और ये है दो तारीख की वीडियो। हम लोग जा रहे हैं शिप्रा के घर, उसके घर से सामान लेने जा रहे हैं ब्यास कॉलोनी में, जो उसका ससुराल है वहाँ पे जा रहे हैं, क्योंकि हमें उनके ससुर जी ने कहा था कि अब सामान ले जाओ। घर लगभग पूरा हो चुका था, छोटे मोटे काम थे वो ही करने थे, बस वो ही होने थे, जैसे पर्दे लगने हैं या मॉड्यूलर किचन बननी है तो तो बस उसका घर आ चुका है। ये शिप्रा का ससुराल है और यहाँ हमने कुछ सामान इकट्ठा किया, जैसे मेरे बेटे बहू भी थे और मेरे भतीजा और उसकी बहू भी थी, तो ये सारा सामान बस वहाँ का इकट्ठा किया। और दो लोग और भी लगा रखे थे ससुर जी ने उसके, जो सारा सामान नीचे रखवा रहे थे लॉर्ड बॉडी में। और लॉर्ड बॉडी कोई चार पांच लॉर्ड बॉडी हुई और ये सारा सामान उसका इस घर में आ गया, नए घर में। तो यहाँ पे मॉड्यूलर किचन के बारे में शिप्रा बात कर रही है, उसको कोई बात जच रही नहीं थी तो थोड़ा गुस्सा खा रही थी वो। तो यहाँ पर सामान देखिए बहुत ज़्यादा फैल चुका था और हम सोच रहे थे कि किस तरह से ये घर जमेगा, क्योंकि तेरह तारीख को जन्मदिन करने का था। तो हम लोगों ने एक बार तो छोड़ दिया था, लेकिन जब जल्दी हो गया कि तेरह तारीख को जन्मदिन करना ही है, तो फिर हमने थोड़ा बहुत सामान जमाया। और ये ग्यारह तारीख की वीडियो है, हम लोग जा रहे हैं बाज़ार, और क्योंकि हमें जल्दी जल्दी अब घर जमाना था तो हम लोग गए, अथक मैं और अथक की मम्मी और मेरा बेटा बहू गए बाज़ार। और बाज़ार जाके हमने वहाँ सोफ़े देखे, कई दुकानों में हमने सोफ़े देखे और सोफ़े हमको पसंद जो शिप्रा को आए वही सोफ़े हमने ख़रीद लिए। और दो तीन चीज़ें हमने ख़रीदी, जैसे चिमनी ख़रीदनी थी हमें किचन के लिए, वो ख़रीदी। और एक और क्या लिया था, एसी, एसी भी हम लेके आए उसी दिन। तो तीन चार चीज़ें हम एक ही दिन में लेकर आ गए और घर को भी जमाते रहे साथ का साथ में। तो जैसे जैसे सामान आता गया और घर जमता गया धीरे धीरे, तो मैं यहाँ पर थक चुकी थी, तो मैं कार में बैठी थी और शिप्रा अथक के कपड़े लेने गई थी जागृति के साथ, और अथक को भी ले गई थी। यहाँ पर हम फिर घर आ गए थे। कुछ सामान हमने जमा दिया था, जैसे पलंग वगैरह जम गए थे, बेडरूम उसका जम गया था पूरा, तो बस बेडशीट वगैरह बदलनी थी। और एमी हमारे साथ आ जाती है, जब हम सारे ही इधर आ जाते हैं तो एमी भी हमारे साथ आ जाती है। थोड़ी देर में वापस चली जाती है एमी, उसका मन नहीं लगता है। तो यहाँ पे जन्मदिन के लिए अथक ने मुझसे कहा था कि मुझे एक टेबल चाहिए, तो ऑनलाइन फ़्लिपकार्ट से मैंने उसके लिए एक टेबल मंगवाई थी जो दीवार पे ही सेट हो जाती है और उसको यदि फोल्ड कर देते हैं तो फोल्ड हो जाती है और जगह भी ज़्यादा नहीं घेरती है। तो छोटी सी ये टेबल उसने कहा था नानी मैं लूँगा, तो मैंने उसको बोला कि मैं तुझे जन्मदिन में दूँगी, तो उसने जाके अपने रूम में इसको सेट करवा ली थी। तो सारा ही काम ये बारह तारीख को हो रहा था। तो वहाँ पर पेलमेट वगैरह लग रही थी शिप्रा घर में, तो मैंने सोचा कि मैं ही अकेली थी उस दिन, तो मज़दूर वगैरह घर में थे, तो मैंने सोचा कि मैं घर को भी संभाल लूँगी और काम भी कर लूँगी। तो मैंने उसका सारा फ्रिज साफ़ कर दिया, क्योंकि फ्रिज डेढ़ साल से बंद था तो काफ़ी मतलब इसमें फफूंद आ गई थी और एकदम काला हो चुका था ये। तो इसको साफ़ करने में मुझे कोई दो घंटे लगे और इसके जो अंदर का जो सारा सामान था, ट्रे वगैरह थी, वो भी सारी मैंने धोई और इतनी देर में पर्दे वगैरह भी लगते रहे। पैलमेट लगे तो साथ में हमने ऑनलाइन मंगा चुके थे पर्दे तो पर्दे भी साथ में ठेकेदार जी ने बोला कि हम ही लगा देते हैं, नहीं तो आपसे फिर रात को लगेंगे नहीं। हमने सोचा था कि हम रात को पर्दे लगा देंगे, लेकिन ठेकेदार जी ने वो पर्दे भी सारे लगा दिए और फ्रिज की सफ़ाई साथ साथ होती रही। तो ये देखिए मैं उसकी किचन में फ्रिज के जो ये सारे पार्ट्स हैं वो धो रही हूँ और बहुत ही गंदे हो चुके थे, एकदम काले काले हो गए थे ये। आ, मतलब फफूंद जम गई थी इसमें तो बहुत ही ज़्यादा देर लगी मुझे साफ़ करने में। और ये देखिए कितना काला पानी निकला और भी ज़्यादा गंदा पानी निकला था इसमें। ये तो तीसरी चौथी बार जब मैंने धोए तो फिर इतना ये निकला है। बाकी बहुत ही गंदगी हो चुकी थी तो मैंने इसको साफ़ किया और इसकी गैस के चूल्हे वगैरह को भी मैंने साफ़ कर दिया था, माइक्रोवेव वगैरह को। तो कुछ मैंने इसकी किचन भी जमा दी थी। इस बीच में ही लोग बाज़ार गई थी जागृति और शिप्रा और शिप्रा की इच्छा थी कि सबको कपड़े दूँ तो वो अपने ससुर जी के लिए भी शर्ट लाई थी, जेठ जी के लिए भी लाई और क्षितिज जागृति और अपने बहन बहनोई के लिए भी लेकर आई थी। इसने कहा कि इनकी इच्छा थी सब कुछ देने की। तो ये हैं ठेकेदार जी जो पर्दे लगवा रहे हैं और मैंने इनको कैमरे में कैद कर लिया था इसलिए कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था और हम इन्हें याद रखने के लिए इनको हमने वीडियो में कैद कर लिया। तो इससे हमें हमेशा याद रहेगा कि इन्होंने हमारा मकान बनाया था मतलब शिप्रा का मकान बनाया था और काफ़ी अच्छा मकान इन्होंने बनाया, जैसा हमने कहा वैसा इन्होंने बनाया और एंड तक ये सारा काम कर गए। यहाँ पे रात को तैयारी है मिड नाइट जो इसका जन्मदिन किया था हमने, केक कटवाया था। तो ये है अथक का कमरा जिसमें बस केक काटने की तैयारी हो रही है और रात बारह बजे केक काटा था। तो सब लोग हम यहाँ थे तो एमी भी यहाँ आ गई थी। ये सुबह का टाइम है जब प्राची आई थी, आपने वीडियो में देखा होगा, पहले एक वीडियो मैंने डाली है उसमें। तो प्राची नकुल जी आ चुके हैं इलू और ये दोपहर का वक्त है, तैयार होके अब हम जाएंगे शिप्रा के घर कथा करने। तो सत्यनारायण जी की कथा
लोग जा रहे हैं कथा करने, आज सत्यनारायण जी की कथा कर रहे हैं और कहाँ कर रहे हैं ये आपका सरप्राइज पूरा हो जाएगा। अब तो जा रहे हैं कथा करने के लिए सत्यनारायण जी की, पहले पूजा करेंगे और फिर आगे जो वीडियो होगी वो आपको धीरे धीरे दिखाते रहेंगे।
तो ये है शिप्रा की किचन और यहाँ पर हमने सत्यनारायण जी की कथा की थी, तो सारी चीज़ें पहले से ही जमा दी थी। यहाँ पर लाकर जैसे सत्यनारायण जी का भोग जो होता है, मैंने खीर पूड़ी बनाई थी जैसा कि आपको मालूम है, तो ये सब हमने तैयारी कर दी थी और बारह बजने का हम वेट कर रहे थे कि बारह बजे बाद ही करेंगे। तो हम सब लोग यहाँ पर बैठे हैं शिप्रा के बेडरूम में और बातें कर रहे हैं और सब मेरी हंसी उड़ा रहे थे कि मम्मी अब वीडियो बनाएगी और ये बोलेगी और वो बोलेगी। तो बच्चे हैं ना, आ, मुझे मेरी हंसी उड़ाते रहते हैं, मम्मी अब ये बोलेगी वो बोलेगी। तो सबके हाथ में ही हमारे अपने जो मोबाइल थे वो लगे हुए थे और कथा
अब क्षितिज करने वाला है तो क्षितिज ने कथा पढ़ी थी और अथक ने पूजा कर ली थी। उसके बाद हम सभी ने पूजा की। हमको सबको ही भगवान पर तो था ही पहले से विश्वास, लेकिन अब बीच में हमारा विश्वास टूटा था थोड़ा। लेकिन इस बार हमने खूब अच्छी तरह से पूरी पूजा की और शिप्रा ने भी पूजा की और पल्लव जी की फ़ोटो लेके ही वो हर चीज़ को करती है। तो उसे ऐसा लगता है कि भाई पल्लव जी मेरे साथ हैं। तो पीली साड़ी, केसरिया साड़ी, पल्लव जी ने कभी कहा था कि जब हमारा घर बनेगा तो तुम केसरिया साड़ी पहनोगी। तो इसलिए वो नई साड़ी लेकर आई और उसने पहनी और उनकी फ़ोटो लेके उसने पूजा की। हालाँकि वो दुखी हुई इस चीज़ में, काफ़ी दुखी हुई, लेकिन फिर भी वो खुश है कि उसको उसका घर मिल गया और अब उसका मन लगने लगा वहाँ। तो यहाँ पर उसका मन नहीं लगा करता था मेरे घर में, तो अब उसका घर बन गया। अब उसको वो जमाएगी, सजाएगी, जो भी करेगी। तो हम सबने पूजा करी, आ, सभी घर वालों ने पूजा कर ली, जिस बहू ने की, मैंने की, इन्होंने की, नकुल जी ने की, अथक ने तो की थी भैया के साथ कर ली थी, मामू के साथ, और हम सबने भी पूजा की, भोग चढ़ाया। और उसके बाद ये है मेरे दूसरे जवाई, और जैसे कि आप जानते हैं इनको, तो ये ईलू है। और सभी ने पूजा की, आरती की, और इस तरह से हमने इस पूजा को पूरा किया। और हमारे मन में शांति हो गई कि एक बार घर में पूजा हो जानी चाहिए, उसके बाद ही कोई काम होना चाहिए। तो शाम को जन्मदिन करना था, इसलिए हमने पूजा कर ली। यहाँ हम घर आ चुके थे हमारे घर में, और खाना सबने खाया, खीर पूड़ी सब्जी बनाई थी, और सभी लोग, हम लोग ऐसे ही बैठकर खाते हैं। आप लोग सोचेंगे कि पलंग में, लेकिन डाइनिंग टेबल को कोई यूज़ ही नहीं करता है, इतनी बड़ी डाइनिंग टेबल पड़ी है, लेकिन सब लोग पलंग में बैठकर ही खाते हैं। शाम को हो गई है ये तैयारी जो आप देख चुके हैं उसका जन्मदिन, और उसके बाद गृह प्रवेश में जो दिया जाता है ससुराल वालों को, वो हमने थोड़ा बहुत दिया जैसा भी हमसे बना।
हाँ।
तो हमने शिप्रा के ससुर को तिलक किया, जेठ को तिलक किया, उनको कपड़े वगैरह दिए, लिफाफे दिए, और ऐसे ही आ, मेरे भाइयों ने भी दिए। जो चार मेरे भाई हैं उन्होंने सबने अपने अपनी तरफ से जैसा भी बना वो दिया, और कुछ शिप्रा को धनराशि दी जिससे भी उसको जो भी ख़रीदना है वो वो ख़रीद लेगी। तो इस तरह से ये कार्यक्रम पूरा हुआ और सभी ने तिलक करके और फिर दो शब्द भी बोले उनके ससुर के लिए। तो मेरे बड़े भाई साहब ने उनके लिए बोला, जो काम उन्होंने इतना अच्छा किया उसके लिए मैंने भाई साहब से कहा कि आप दो शब्द इसके ससुर जी के लिए बोलो, तो उन्होंने बोले और इस तरह से ये काम बस पूरा हुआ। और काफ़ी खुश हुए, उनके ससुर जी भी बहुत खुश हुए, उनके जेठ जी भी बहुत खुश हुए और अच्छा लगा।
और मेरा परिवार तो मतलब जो मेरा पीहर का परिवार है, वो अभी तक भी जैसे मेरे माता पिता करते थे वैसे वो सब कुछ करते हैं। तो मुझे अपने माता पिता की कमी कभी लगी ही नहीं। चारों भाई ही आ, मेरा अब तक करते हैं, मेरे बच्चों का करते हैं और उनके भी बच्चों का सब कुछ करते हैं। तो ये जो सारा काम हुआ, ये भाई साहब मेरे बोल रहे हैं दो शब्द। और मेरे भाई साहब शशिकांत जी के बहुत अच्छे दोस्त भी रहे हैं, साथ पढ़े हुए हैं। तो बस वो वही बातें करने लगे कि हम कैसे फ़िल्में देखते थे और कैसे क्या करते थे। तो बचपन की यादें उनकी ताज़ा हो गई। और बस ये बच्चे तो आ, मतलब बच्चा ही समझा उन्होंने मेरी बेटी को। ये है दूसरे दिन का जो कि अब प्राची जा रही है और हम तैयारी कर रहे हैं उसके लिए पूड़ी सब्ज़ी बना रहे हैं कि रास्ते में थोड़ी सी पूड़ी सब्ज़ी ले जाए। वो तो कहती है कि मम्मी कुछ भी नहीं ले जाऊंगी मैं, रहने दो, क्यों बनाती हो। लेकिन अगर वो पाँच बजे वाली गाड़ी से जाती है तो अभी मैं बनाती हूँ, आठ बजे वाली से जाती है तो अभी मैं बनाती हूँ। तो मैंने सब्ज़ी पूड़ी बनाई और अब यहाँ नकुल जी बस बैग तैयार कर रहे हैं। टाइम हो चुका है, पौने नौ की उनकी बस है और ये सब लोग अब तैयार हो गए हैं और जा रहे हैं। और यहाँ तक का काफ़ी काम हमारा हो चुका। एक दिन के लिए प्राची आई थी तो बस अब जा रही है। अब छुट्टियों में आएगी इलू, क्योंकि इलू को आजकल पढ़ाई की चिंता होगी। पहले तो वो बहुत रोया करती थी यहाँ से जाते हुए, लेकिन अब खुशी खुशी जा रही है तो मैं भी खुश हूँ कि अब बड़ी हो गई है इलू और उसे अपनी पढ़ाई की चिंता हो गई है, तो उसके स्कूल का होमवर्क इकट्ठा हो जाता है, इसलिए उसने और छुट्टी नहीं बढ़ाई और ये लोग अब जा रहे हैं। तो यूँ तो चलो दुख होता ही है जब जाती है बेटी तो, लेकिन खुशी खुशी जाती है जब वो अपने ससुराल, तो फिर माँ का मन भी ऐसा रहता है कि चलो बेटी खुशी खुशी जा रही है, दोईती भी खुशी खुशी जा रही है। तो ये लोग निकल चुके थे और फिर बस जब मैं कमरे में आई तो मुझे फिर लगा ऐसा सुनापन तो लगा ही, क्योंकि अब क्षिप्रा का भी सामान सारा जा चुका है। तो क्षिप्रा भी अपना सारा सामान धीरे धीरे ले गई और ये रूम एकदम बिल्कुल खाली हो गया और मुझे बहुत बुरा लगा। एक खुशी हुई कि वो चली गई अपने घर में, अच्छे से घर में चली गई, तो दूसरी तरफ दुख भी हुआ कि बिल्कुल खाली हो गया उसका सामान। हालांकि वो मुझसे दो कदम दूर ही बस गई है, लेकिन यहाँ रहती थी, यहाँ अपने काम करती रहती थी, अपने कपड़े संभालती रहती थी, अपना कपड़े धोती रहती थी या कोई काम करती रहती थी, तो आ, मुझे बस यूँ लगता था कि हाँ बैठी है बैठी, लेकिन अब बिल्कुल सूना हो गया और मैं फिर थोड़ी सी कमज़ोर पड़ चुकी हूँ फिर। लेकिन मैं हाँ उसके पास जाके मिल आती हूँ। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो।